नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel world tour in Hindi में। आज हम आपको मध्य प्रदेश में स्थित पांच प्रमुख टाइगर रिजर्व के बारे में बताएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला kanha tiger reserve. Kanha tiger reserve, जिसे kanha kisli राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी जाना जाता है, ये मध्य प्रदेश के मंडला जिले में आता है। ये भारत के बाघ अभयारण्यों में से एक है और मध्य प्रदेश राज्य का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। वर्तमान में kanha tiger reserve क्षेत्र को दो संरक्षित क्षेत्रों में विभाजित किया गया है। kanha national park 1 जून 1955 को बनाया गया था और इसे 1973 में एक टाइगर रिजर्व के रूप में नामांकित किया गया था। kanha tiger reserve आज दो जिलों मंडला और बालाघाट में 940 किमी दो तीन सौ साठ वर्ग मील के क्षेत्र में फैला है। इस पार्क में बंगाल टाइगर, भारतीय तेंदुआ, आलसी भालू, बरसिंघा और ढोल है। ये भारत में आधिकारिक रूप से शुभंकर भूर सिंह दबारा सिंह को पेश करने वाला पहला बाघ अभयारण्य भी है। दूसरा bandhavgarh national park. Bandhavgarh राष्ट्रीय उद्यान भारत का एक राष्ट्रीय उद्यान है जो मध्य प्रदेश के उमरिया जिले में स्थित है। बांधवगढ़ को उन्नीस सौ अड़सठ में एक राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था और फिर ये उन्नीस सौ तिरानवे में टाइगर रिजर्व बन गया। वर्तमान में बांधवगढ़ नेशनल पार्क 716 वर्ग किलोमीटर में फैला है। इस पार्क में एक बड़ी जैव विविधता है। बांधवगढ़ में बाघों की आबादी का घनत्व 8 टाइगर पर की मी भारत में सबसे अधिक ज्ञात है। पार्क में तेंदुओं और हिरणों की विभिन्न प्रजातियों की एक बड़ी प्रजनन आबादी है। रीवा के महाराजा मार्तंड सिंह ने उन्नीस सौ इक्यावन में इस क्षेत्र में पहले सफेद बाघ को कैप्चर किया था। प्राचीन समय से ग्रामीणों और उनके मवेशियों को बाघ से खतरा रहता है। पार्क के आसपास बढ़ती खनन गतिविधियां बाघों को खतरे में डाल रही हैं। पार्क ने अपना नाम उस क्षेत्र की सबसे प्रमुख पहाड़ी से लिया, जिसके बारे में कहा जाता है कि भगवान राम ने अपने भाई लक्ष्मण को लंका पर नजर रखने के लिए दिया था। तीसरा panna national park. Panna national park Bharat में मध्य प्रदेश के पन्ना और छतरपुर जिलों में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है। इसका क्षेत्रफल पाँच सौ बयालीस सड़सठ किलोमीटर है। इसे उन्नीस सौ तिरानवे में भारत के बीसवें tiger reserve madhya pradesh में पांचवें के रूप में घोषित किया गया था। पन्ना को 2007 में भारत के पर्यटन मंत्रालय द्वारा भारत के सर्वश्रेष्ठ बनाए राष्ट्रीय उद्यान के रूप में उत्कृष्टता का पुरस्कार दिया गया था। यहाँ पाए जाने वाले जानवरों में बाघ, नीलगाय, चीतल, तेंदुआ, सांबर, भालू इत्यादि जानवर शामिल हैं। चौथा satpura national park, जिसे सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान भी कहा जाता है, यह भारत में मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में स्थित है। इसका नाम सतपुड़ा श्रेणी से लिया गया है। ये 524 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला है। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान निकटवर्ती बोरी और पचमढ़ी वन्यजीव अभयारण्यों के साथ 2200 वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र प्रदान करता है। ये उन्नीस सौ इक्यासी में स्थापित किया गया था।
राष्ट्रीय उद्यान का इलाका बेहद ऊबड़ खाबड़ है और इसमें बलुआ पत्थर की चोटियां, संकरे घाटियां, खड्ड और घने जंगल है। राष्ट्रीय उद्यान से निकटतम शहर पचमढ़ी है और निकटतम रेल प्रमुख पिपरिया पचपन किलोमीटर दूर है। राज्य की राजधानी भोपाल 210 किलोमीटर दूर है। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान जैव विविधता से समृद्ध है। यहाँ के जानवरों में तेंदुआ, सांभर, चीतल, भारतीय मंटजैक, नीलगाय, चार सींग वाले मगर, चिंकारा, जंगली सुअर, भालू, काला हिरन, लोमड़ी, साही, उड़ने वाली गिलहरी, माउस हिरण और भारतीय विशाल गिलहरी शामिल है। तरह तरह के पक्षी हैं। हॉर्नबिल और मोर यहाँ पाए जाने वाले सामान्य पक्षी हैं। पांचवा Pench national park. Pench national park Bharat के मध्य प्रदेश राज्य के सिवनी और छिंदवाड़ा जिले स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है, जिसे उन्नीस सौ पचहत्तर में दो सौ सत्तावन छब्बीस किलोमीटर के क्षेत्र के साथ स्थापित किया गया था। pench Tiger Reserve का नाम पेंच नदी से लिया गया है, जो उत्तर से दक्षिण तक पार्क के माध्यम से बहती है और पार्क को लगभग बराबर पश्चिमी और पूर्वी हिस्सों में विभाजित करती है। इस पार्क को उन्नीस सौ पैंसठ में इसे एक अभयारण्य घोषित किया गया तथा उन्नीस सौ पचहत्तर में एक राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया और उन्नीस सौ बानवे में इसे बाघ अभयारण्य के रूप में सूचीबद्ध किया गया। इस राष्ट्रीय उद्यान में शुष्क पर्णपाती वन और कई जीव और वनस्पतियां शामिल हैं, जिनमें बाघ, विभिन्न प्रकार के हिरन और पक्षी शामिल हैं। 2011 में नेशनल पार्क को सर्वश्रेष्ठ प्रबंधन पुरस्कार से भी नवाजा जा चुका है। अगर आपको हमारी पोस्ट अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।